बार बार टूट रहा हो शादी का रिश्ता या हो रही हो देरी तो कर ले लाल किताब के ये उपाय। इनसे दूर हो जाएंगी शादी में आने वाली दिक्कतें। अगर शादी में दिक्कत आ रही हो या फिर आपका रिश्ता बार बार टूट जा रहा हो तो परेशान न हो। लाल किताब में इसका उपाय बताया गया है। मान्यता है कि ये उपाय चुटकियों में न केवल रिश्तों की लाइन लगा देते हैं, बल्कि इन्हें अपनाने से मनचाहा जीवन साथी भी मिल जाता है। तो आइए जान लेते हैं इन उपायों के बारे में। अगर न मिल रहा हो योग्य वर या वधू, लाल किताब के अनुसार अगर आपके विवाह के लिए योग वर या वधू न मिल पा रहे हों तो कभी भी लोहे के बने बिस्तर पर न सोएं। ध्यान दें कि विवाह योग्य युवक युवतियों को कभी भी अपने बिस्तर के नीचे लोहे की चीजें नहीं रखनी चाहिए और साफ सफाई का भी ध्यान रखना चाहिए। लड़के लड़कियों की समय पर शादी न हो तो खासी समस्या पैदा हो जाती है। पहले ही करियर सेट करने के चक्कर में पिछले एक दशक में युवक युवतियों की शादी की औसत उम्र कुछ साल बढ़ गई है। वहीं कई बार शादी करने की इच्छा रखने के बाद भी शादी नहीं हो पाती है। शीघ्र विवाह के लिए कर ले ये उपाय। लाल किताब के अनुसार शीघ्र विवाह के लिए हर बृहस्पतिवार को और हर पूर्णिमा के दिन वट वृक्ष की परिक्रमा जरूर करें। कम से कम 108 बार परिक्रमा करना चाहिए।